Hello Friends, Welcome to Study IQ Study IQ के इस चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं हर्याना के अगस्त महीने के करंट अफेर्स Already हम सब्तंबर के अप्लोड कर चुके हैं तो ये हम करेंगे अगस्त महीने के करंट अफेर्स बहुत ही ज़्यादा करंट अफेर्स हैं और बहुत ही important करंट अफेर्स हैं इसके अंदर Myself आशू बंसल और आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपके बहुत से exams के लिए क्या है helpful रहेंगे और ये हमारा initiative है हमारा हर्याना तो उसके तहट आपको ये करंट फेर्स पूरे साल के complete करवाए जाएंगे ये करंट फेर्स बहुत ही important resources like government की press release हर्याना के बहुत ही important newspaper से cover किये गए तो कोई भी करंट फेर्स जो है वो miss होने वाला नहीं है ये study IQ का आपका promise है इस वीडियो में जो भी questions आपको मिलेंगे वो English plus Hindi दोनों language में मिलेंगे तांकि जो Hindi माद्यम के बच्चे हैं उनको भी कोई समझने में दिक्कत ना आए लेकिन जो options होंगे वो के वल किस language में होंगे English में तांकि option को समझने भी आपको कोई problem ना है तो मेरी बोलने की जो language रहेगी वो Hindi रहेगी तो काये start करते हैं फिर आज के पहले question के साथ What is the name of the program by which हर्याना Chief Minister interacted with 650 women on the occasion of रक्षबंदन क्या नाम दिया गया थे कि unique सा concept हर्याना Chief Minister जी का कि जो मनोहरलाल खटर जी है कि उन्होंने interact किया रक्षबंदन पे 600 अरतों के साथ लेकिन उस program को एक नोखा नाम दिया क्या नाम था उसका हमारी बात हमारे Chief Minister के साथ हमारी बात हमारे मनोहर के साथ हमारा मनोहर हमारी बात हमारा राज्या तो क्या था अगर आपने सुना हुआ तो आप अंसर बताओगे very interesting question that's why I included and the answer is B हमारी बात हमारे मनोहर के साथ that was the initiative started by the Chief Minister मनोहर लाल खटर जी interacted with 650 women because it was a celebration of the रक्षबंदन रक्षबंदन का तिहार था तो वेबिनार किया गया जिसके अंदर जो औरतें थी उन्होंने अपनी बताई कि क्या क्या प्रॉलम्स हम लोग face कर रहे हैं किस तरह की हमी चीजे चाहिए और ये वेबिनार को organized किसने किया था that was Shashakt Yuvah Foundation उन्होंने इसको क्या किया था organized किया था ये अलग-लग area से जो है वो women's जो है वो इसमें participate करती है even कुछ renowned singer जैसे हिमानी कपूर हर्याना से class 12th के टॉप पर vice chancellor universities के doctors lawyers panchayali present ताकि हर तरह के लोग वहां पे हो तो हर तरह से हम उस चीज को situation को क्या कर सके समझ सके तो ये बहुत ही अच्छा initiative जो मनोहरलाल खटर जी has congratulated Mr. Pradeep Singh आपने अभी नाम सुना होगा UPSC का result आया है और जो Pradeep Singh उनका पहला rank आया है UPSC की civil service mains examination में वो हर्याना से बिलोंग करते हैं लेकिन कौन सी district से बिलोंग करते हैं ये आपने बताना है मुझे फटा-फट answer बताओगे ये तो आपको पता होगा अगर त्यारी कर रहे हो तो फाइदा ही नहीं है फिर अगर आपको ये ही नहीं पता की हर्याना civil service के mains में rank जो हो सबसे पहला किसका आया है Mr. Pradeep Singh का है और वो हर्याना के कौन से जिले से समन्द रखते हैं फटा फट बताओगे अजी अंसर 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 पांच सेकिंड होगे आपके और अंसर क्या है इसका सोनी पत कहां से बिलॉंग करते हैं वो सोनी पत से बिलॉंग करते हैं Next question अर्याना अर्बन लोकल बॉडिस एंड होम मिनिस्टर launched which web portal for the management and monitoring of development works for all urban local bodies in the state यह ऐसा पहली बार हो रहा है किसी भी स्टेट में इंडिया में कि जितने भी urban local bodies है हमारी like जो हमारी munsipalities हैं जितने भी वो काम कर रही है सब को monitor करने के लिए कि कौन सा officer क्या काम उसको दिया गया है कितना कर रहा है कितना pending है वो देखने के लिए एक web portal जो है वो launch किया गया है अनिल विज्जी के द्वारा यह launch किया गया हमारे home minister urban local bodies के minister और उस web portal का नाम आपने मुझे बताना है और मैं आपको 5 second का time ताइम दे रहा हूँ फटा-फट मुझे answer बताओगे क्या answer होगा rural से urban तक सबका साथ सबका विकास work together या फिर work management system तो वैसे तो आप नाम से निकाल सकते हो कि answer क्या होगा इसका 5 seconds खतम भी होगा answer क्या होगा work management system यह portal जो होनोंने launch किया है यह ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी स्टेट में पूरे इंडिया में ऐसा कोई portal जो है वो लांच किया हो तो बहुत important हो गया और urban local bodies को paperless कर दिया गया पूरी तरह से मतलब जो भी काम होगा अब online होगा centralized होगा web-based होगा सारा का सारा काम online हो गया अब एक user ID और password दे दिया जाएगा employees को उसके अंदर ही उनके पास आया करेंगे कि क्या काम है किस तरह का काम उन्होंने करना है और उनको चेक किया जा सकता है कि वो अपने काम को अपने time के according कर रहे है quality वरक की क्या है completion time पे हो रहा है या नहीं हो रहा और information कि कितना time period अगर नहीं भी हुआ काम time period पे तो और कितना time उसको लगेगा ये भी वो जो है वो show यहां पे करेगा तो बहुत ही अच्छा initiative है इससे क्या होगा good governance का जो principle है वो आ गया आता है और लोग जो है लोगों का बिश्वास जो है वो सरकार के उपर बनता है next question all welfare schemes of center and state government departments would be linked with the now this is again important कि सारी की सारी schemes क्योंकि ये हमेशा confusion रहती है कि जैसे मुझे बहुत से students आके बोलते है सर इतनी schemes क्यों चलाते हैं like 70 schemes चला दी 60 schemes चला दी या एक ही चीज की 10-10 schemes चला दी है तो अभी ये काफी states ये initiative ले रही है जैसे हिमाचल ने भी ये initiative लिया है ये हर्याना government ने initiative लिया ठीक है center government ने भी ऐसा किया कि जितनी भी welfare से related schemes है चाहे वो center किया है चाहे state government किया है सब को क्या किया जा रहे है लिंक किया जा रहे लेकिन वो कौन सी scheme के साथ लिंक किया जा रहे है आतम निर्बर बारत है smart ration card है परिवार पहचान पत्तर है या none of these है अब मुझे बताओगे फटाफट क्या answer होगा हाँ जी क्या answer होगा फटाफट answer is अभी मनोहरलाल खटर जी ने वो distribute किये है और वो क्या है परिवार पहचान पत्तर परिवार पहचान पत्तर में जितनी भी जोजनाए है वो सारी की उसमें लिख दी जाएंगी बता दिया जाएगा कि ये जे चीजिजें के आप लाबार्थी हो और उसके according आपको बस सिर्फ परिवार पहचान पत्तर आपने दिखाना है, उससे आपको लाब जो है वो मिल जाया करेगा, हर्यानने यूणिक इगरनेस इनिशेटिव जो है स्टार्ट किया है, तांकि सेन्टर और स्टेट की स्कीम को कंbunivers कर सके हैं, और इस स्कीम को कंb families को जो है वो यह distribute किया और इसको क्या किया है start किया है क्योंकि state government जो है हर्याना government जो है वो 2020 का साल यह बहुत important question है इसलिए मैंने इस line को यहां पे लिखा है कि क्या बना रही है इस साल को celebrate कर रहे हैं किस नाम से that was सुशान संकल्प वर्ष इसका मतलब क्या होता है सुशाशन संकल्प वर्ष मतलब good governance जो year है हम उसको मनाएंगे मतलब सरकार लोगों के लिए ही काम करेगी ऐस सच और कोई काम नहीं करेगे जो उनका motive वहीं करेंगे नेक्स आते हैं अगला question अंडर दी मुख्य मंत्री दूद उपहार जोजना दो जोजना उन्होंने इकठे पांच अगस्त को लांच की थी तो आप देख सकते हो दोनों को मैं इकठा करवाँगो दोनों को इकठा समझाऊंगा अंडर दी मुख्य मंत्री दूद. उपहार जोजना फ्लेवर्ट स्किम्ड मिलक पाऊडर वुड़ प्रवयदर तू चिल्डर अफेचे जाज है तो यह तो आपको बता लग गया मुख्य मंत्री दूद उपहार जोजना के अंदर दूद दिआ जाएता है skimmed milk दिया है तो फ्लेवर दिया जाएगा ये हफते में 6 दिन दिया जाएगा हर रोज जो है वो अलग लग flavor का milk जो है वो दिया जाएगा सुगंदिध होगा इसलिए मैंने पहले बता दिया कि flavor होगा और ये किस उमर के इस खबर को पड़ा है तो अंसर क्या होगा इसका इसका अंसर होगा एक से छे साल वन टू सिक्स येर तो एक से छे साल के बच्चों को ये दूद के package जो है वो दिये जाएगे skimmed milk दिया जाएगा अगली news भी सुननो फूर उसके बाद हम दोनों को कठा discuss करेंगे अगला हमारे पास किया एक और कार्यकर में इसके साथ स्टार्ट किया गया था महिला एवं किशोरी समान जोजना वो किसके लिए था बच्चों के लिए था ये किसके लिए महिलाओं के लिए महिला एवं किशोरी समान जोजना adolescent girls and women of which age would be provided free sanitary napkins कितनी वर्ष के औरतों को या लड़कियों को sanitary napkins जो है वो सरकार की तरफ से क्या की जाएंगे provide की जाएंगे तो इसका मतलब किशोरी समान जोजना के अंदर sanitary napkins को देने का प्रावदान है मुझे बताएंगे कितने साल से कितने साल के बच्चों की बात हो रही है तो इसका अंसर क्या होगा तो फटा फट एज बताओगे मुझे कितनी होगी पांच सेकिट का टाइम दे रहा हूँ फोटो आप देख सकते हैं मनोरलाल खटर जी कि यहाँ पे sanitary napkins को जो है दे रहे हैं जो औरते हैं उनके साथ launch किया जा रहे है इसको तो अंसर इसका क्या होगा 10 से 45 साल 10 से 45 साल की औरतों को sanitary napkins जो है वो इस जोजना के तहट जो है वो दी जाएगी अब पहले दूद उपार जोजना को समझते हैं मुख्यमंत्री दूद उपार जोजना जो है वो skimmed milk प्रवाइड करेगी कितने साल के बच्चों को एक से लेके 6 साल के बच्चों को और कहां पे ये प्रवाइड किया जाएगा आंगनवाडी centers में और pregnant and lactating mothers under the integrated child development scheme इस scheme को किसके अंदर लिया है पर डे और six मेंने बताया था छे दिन ये मिलेगा हर बच्चे को दिया जाएगा लेकिन हर दिन जो फ्लेवर है वो क्या होगा अलग लग होगा तो हर दिन 200 ml जो प्रवाइड होगा ऐसी आप समझ सकते हो कि शोरी सम्मान जोजना ये adolescent girls मतलब जो लड़किये हैं और ओरते हैं उनको दिया जाएगा 10 से 45 साल की ओरतों को ये दिया जाएगा टार्गेट है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है और कितनी BPL families तक पहुंचाना है इतने लोगों तक नहीं हर मन्थ जो है उन्होंने ये free napkins को distribute करना है जिसमें एक packet में कितने napkins होंगे 6 होंगे नेक्स आजो अगला question विच नॉवलिस्ट एंड प्ले राइटर अचीव दिस्टिंशन ओफ बिइंग दिफस्ट इन इंडिया जाए मतलब कोविड-19 के बारे में ही लिखा जाए और उन्होंने ऐसे किया और टाइटल किया दिया अपनी बुक को lockdown उन्होंने ऐसे साथ जो है वो short stories लिखी है करोना मतलब lockdown से related उन्होंने लिखा इसके बारे में और वो कौन से ऐसे उपने असयार और नाटक कार जवब बन चुके हैं डॉक्टर अजे शर्मा है डॉक्टर चंदर्त रिखा है डॉक्टर अनिरुद्राइ है और मिस्टर मादव कौशिक है फटफट मुझे बताएंगे क्या आंसर होगा इसका और इसका आंसर क्या है डॉ अजे शर्मा डॉक्टर अजे शर्मा अपने याद रखना है हर्याना से बिलॉंग करते हैं डॉक्टर अजे शर्मा जी उन्होंने इसको जो है वो लिखा है नेक्स आजो दा हर्याना गॉर्मेंट हैंट साइन दियर फर्स्ट एमो यू यह ऐसा पहली बार हुआ है कि उन्ह है फ़ी क्या आंसर के बच्छों मुझे हां जी बताओ एक हिंट देता हूं आप उसको बैंक की तरह नहीं जानते वहेसे बैंक का काम ने कर्ता लेकिन है वो बैंकी तो बताओ अब तो answer clear हो गया होगा, तो answer क्या है SIDB, फिर भी बच्चों ने RBA बता दिया, क्योंकि मेरा hint जो है, वो RBA की तरफ भी संकीत कर रहा था, तो answer क्या होगा इसका, SIDB होगा, that is the Small Industries Development Bank of India, उनके साथ इनोंने एक tie-up किया है, जिसके तहद जो है, वो क्या करेंगे, एक ऐसा system बनाए तांकि जो हर्याना में छोटे रोजगार है, उनको जो है, वो किस तरह से पैसा जो है, वो प्रवाइड हो सके, तो under this arrangement, SIDB शेल सेट अप a dedicated project management unit, PM जो बनाएगा, जिसके तहद वो देखा जाएगा, कि छोटी-छोटी scheme जो है, हर्याना गौर्मेंट की initiatives हैं, interventions हैं, MSM इसको लिए वो क्या कर सके, पैसा प्रवाइड कर सके, जैसे सरकार मानलो कोई subsidy दे रही है, किसी अधियोग को चलाने के लिए, तो वो SIDB के सामने रखेगी, सरकार SIDB उनको कुछ पैसा जो है, वो दे सकता है, तो इस तरह से ये tie-up सरकार के साथ हुआ है, next question, recently Haryana Directorate of School Education has started a program named Super 100, for which class of students, that is a different idea by the Haryana School Education Directorate, कि एक ऐसा प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं, जिसमें 100 बच्चे ही लेंगे, जिसको नाम देंगे Super 100, जैसे एक बिहार में चलता है Super 30, जिसमें JE, IAT के बच्चे होते हैं, तो वैसे ही Super 100 जो है, वो स्टार्ट के बच्चों के लिए के स्टार्ट किया गया, तो मैं हिंट दे चुका हूँ आपको कि उसी की तरज पे स्टार्ट के गया, तो फटा फट मुझे बता दो कौन सी क्लास के लिए इसको स्टार्ट किया गया है, अंसर आपको 5 सेकिंड के अंदर अंदर देना है, और आपके 5 सेकिंड खतम होने की कगार पे हैं, और अंसर क्या होगा, इसका क्लास 11, क्लास 11 के बच्चों के लिए इसको स्टार्ट के, मतलब जो दस्मी के चातर हैं, वो पास कर चुके हैं, दस्मी को, तो उनके लिए जो है, वो बेसिकली, सुपर हंडर्ट प्रोग्राम है, अब देख सकते हो, सुपर हंडर्ट स्कीम लिया है क्लास 11 में और वो इंट्रस्टेड हैं स्कूल सुपर हंडड़ प्रोग्राम के अंदर तो रिजिस्टेशन करवा सकते हैं 13 अगस्त से तो हमने यहां पर लिख दिया 13 अगस्त क्योंकि काफी बच्चे जो हैं या उनके बाई बहन इस वीडियो को देख रहे होंगे त यह अलग से हर्याना गौर्मेंट ने स्टार्ट किया है कि जो गौर्मेंट इडिट स्कूल से रिटायर हो चुके हैं इस टाइम पिरिट से इस टाइम पिरिट के बीच में उनको हर महिने कुछ ना कुछ पैसे जो है वो क्या दिया करेंगे हर्याना गौर्मेंट की तरफ से जो मैंने question के अंदर line लिखे, वैसा question आ सकता है, question आपको यह आ सकता है, कि हर्याना government ने कितने पैसे देने के बाद जो है, वो कही है, government-aided schools के, जो retire हो चुके, teacher है, तो answer इसका क्या है, कौन से साल के बीच में retire हुरे हैं, अगर 1988 से लेके, 1998 के बीच में, अगर retire हुरे हैं, इन करेगी, सबकी राशी अलग लग है, मैंने लिख दिया, लेकिन आपने याद नहीं लखना, लेकिन 28 जुलाई 1988 से लेके, 10 मई 1988 के बीच में, अगर वो retire हुआ है, मतलब इन 10 सालों के अंदर अगर वो retire हुआ है, तो इस scheme को नाम दिया गया है, पंडिदीन दियाल उपध्या दिया जाएंगे, maximum to maximum इसमें 20,000 रुपे दिया जाएंगे, कम से कम इसमें 12,000 रुपे दिया जाएंगे, कैसे दिया जाएंगे, अगर principal है, तो 20,000 रुपे, अगर headmaster है, तो 18,000 रुपे लेक्चरार है, तो 16,000, master है, चाए वो हिंदी, पंजाबी, संस्क्रे, किसी भी अगर आप देखोगे उसमें है, तो 14,000 रुपे, मतागर language के basis पे है, अगर कोई junior teacher है, drawing teacher है, या आप कह सकते हो कि PT teacher है, cutting, tailoring teachers है, किसी भी तरह के website से जुड़े हुए teacher है, लेकिन teaching का का काम करते तो उनको 12,000 रुपे जो है, वो मन्तली मिलेंगे, अपने याद रखना है इस teaching staff को भी उन्होंने कहा है कि class third और class fourth को भी हम कुछ पैसे देंगे, 11,000 रुपे, clear, तो इस scheme में maximum to maximum 12,000 रुपे दिये जा रहे है, कम से कम जो हो कितने पैसे दिये जा रहे है, 6,000 रुपे दिये जा रहे है, यह बहुत ही अच्छा initiative है, लेकिन यह सिरफ उन लोगों को रहे हैं, यह बात एक और इसमें आड होगी, इसका मतलब जो पहले से pension ले रहे है, उनको तो कोई फायदा नहीं होगा, जो pension नहीं ले रहे है, उनको फायदा होगा, और साथी साथ मिनियम कौलिफाइंग सर्विस जोब उनकी 10 साल की होनी चाहिए, ऐसे ने की 5 साल उन्हों के dependent को pension मिलती रहे हैं, अदरवाइस होता है कि one legal, जो dependent होता है, उनको पैसे मिलने स्टार्ट रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा, और यह 1 जनवरी 2019 से है, स्कीम इसका मतलब जो पुराने पैसे हैं, area के तार पे उनको जो है, वो दे दिये जाएंगे, clear? Next question, what is the name of police officer from Haryana, who have been chosen to be awarded with Union Home Minister Medal for Excellence? ये एक नया award था, जो 2018 में स्टार्ट किया गया था, उन लोगों को दिया जाता है, जो investigation में बहुत ही अच्छा काम करते हैं, Union Home Minister Medal for Excellence in Investigation, 2020 का Haryana के किस police officer को जो है, वो मिल रहा है, आपने बताना है, या Mr. Sushang Kumar Sawan को मिल रहे है, अनिल कुमार जी को मिल रहे है, रीता रानी जी को मिल रहे है, या इन तीनों को मिल रहे है, तो आप बताओगे, ये medal पंजाब गौर्मेंट में भी एक DSP को दिया जा रहे है, वो मोहाली में पोस्टर है, हर्याना में ये एक बंदे को नी, ये बहुत ही अच्छी खबर है क हर्याना में ये medal तीनों को दिया जा रहे है, मतलब एक लेड़ी पुलिस ओफिसर भी है, जिनको ये अवार्ड जो है, वो दिया जा रहे है, याद रखना आपने, त्री ओफिसर्स फ्रॉम हर्याना, इंक्लूडिंग ए वोमेन पॉलिस ओफिसर, डाट इस रीता रानी, उन में से तीन कहां से हैं, हर्याना से हैं, एक मैं अलड़ी बता चुक हूँ, बंजाब से हैं, नेक्स आजो, what is the name of the police officer from हर्याना, who have been chosen to be awarded as President Police Medal for Distinguished Service, वो क्या था, investigation के लिए था, ये क्या है, Distinguished Service के लिए है, तो मुझे फटा-फट बताओगा इस अंसर क्या होगा, Distinguished Service के लिए किसको ये award दिया जाए है, दिया गया, पंदर अगस्त को, अर्शविंदर सिंग चावला, मनोज यादव, रिकेश मैनी जी, या फिर मुहिंदर सिंग जी, फटा-फट अंसर बताओगा, इसका पांच सेकिन आपके खतम होने ही वाले हैं, और आपके पांच सेकिन यह आपके खतम होते हैं, और अंसर क्या है, अर्शिंदर सिंग चावला जी, यह अंसर है, इसका अर्शिंदर सिंग चावला, इनको यह award दिया किया है, वैसे तो टोटल 12 पुलिस ओफिसर सेलेक्ट किये गए हैं, जिसमें से एक पुलिस ओफिसर को, डिस्टिंगुश सर्विस का medal मिलना है, और 11 को meritorious service का award मिलना है, तो ऐस सच हम 11 तो नहीं याद रखेंगे, जो award एक बंदे को मिला है, जैसे हमने किया कि तीन बंदों को मिला है, इन्वेस्टिंगेशन वी, वह हम याद रख सकते हैं, और यह एक award किसको मिला है, अर्शिंदर सिंग चावला जी को मि पंडी जसराज जी, इंडिन क्लासिकल वोकलिस्ट, बिलॉंगिंग टु मेवाती गराना, तो ये भी कोशन आपको पूचा जा सकता है कि पंडी जसराज जी कौन से गराने से बिलॉंग करते थे, उनका देहान थो गया है, और आपने बताना है कि वो हर्याना के कौन सी जग हुआ था, अंसर आपने बताना है, बहुत ही कम टाइम आपको देने जा रहा हूँ, 7 to 8 सेकिंड के अंदर आपने अंसर बताना है, क्या होगा, हाँ जी दोस्तों, अंसर इसका क्या है, अंसर है हिसार, कहां पे जनम हुआ था, डी हिसार में जनम हुआ था, पीली, पीली जो है वो इनका जनम हुआ था, और वो कहां पे हिसार में, आप से डिस्टिक पूछी जाएगी, तो डिस्टिक आपने क्या रखनी है, याद रखने है, बहुत इंपोर्टन है, इनको सबसे पहले पदम शिरी दिया था, पदम बूशन दिया गया, फिर क्या दिया गया, बारत रतन है, बारत रतन के बाद जो है वो पदम बिबूशन आता है, फिर आता है पदम बूशन, फिर आता है पदम शिरी, तो इस तरह से जो है वो वाड को डिवाइड किया गया है, तो इनको तीनों वाड मिल चुके है, बारत रतन नहीं मिला, उसके बाद जो है वो ती और नाम इस अवार्ड का का है पलिकुत्तम नैशनल आवार्ड यह किसलिए दिया जाता है एडूकेशन की इन्नोवेशन के लिए आपने बताना है कि हर्याना में यह सिलवर मेडल कौन से स्कूल को मिला है क्योंकि देखो तीन केटेगिरी हैं इसकी गोल्ड है, सिल्वर है और ब्रॉंज है तो इसका मतलब गोल्ड किसी और को मिला है सिल्वर जो है वो हर्याना के स्कूल को मिला है ब्रॉंज जो है वो किसी और के स्कूल को मिला है Bronze जो है, वो केरला के س्कूल को मिला है, और Silver आपने बताना है की, हर्याना के किस स्कूल को मिला है, मतलब हो चेन है, सारी उस चेन को दिया गया है, ना कि एक स्कूल को या किसी 가WONG को, जो है, गाWONG के स्कूल को दिया गया था, आपने बताना है, दिल्ली Public Schools बहुत से हर्याना में दिल्ली Public Schools को मिला है DAV Public Schools, Millennium या फिर Both A&B तो proteins answer दोगे, मेरे कहाल से आपको answer दे देना चाहिए और answer का है DAV Public Schools, याद रखोगे B option इनको मिला है जो education में लोगों को बहुत ज़्यादा help कि है इस COVID के time period पे भी और वैसे भी जो है वो learning की education में improve करने के लिए और उन्हेंने virtual labs को जो है वो start किया तांकि online video देख के जो है वो उसको कर सके 3D design जो है वो उन्होंने बताया बच्चों को किस तरह से करना है और भी बहुत सी चीज़ें जैसे yoga हो गया, robotics हो गया, astronomy हो गया coding, recording हो गया तो innovation होगी education में और बहुत से बच्चे जो है वो इसका फाइदा उठा सकते हैं तो इससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा फाइदा और इसमें आप देख सकते हो कि पहला award सेंट क्रिस्टाफर स्कूल को मिला है जो की nagaland में है, इनको gold award मिला, एक लाक रुपे की राशी दी गई DAV Public School हरयाना को silver 50,000 रुपे और CMI Christ School केरला को bronze medal 25,000 रुपे जो है वो दिये गए तो आपने याद रखना है, DAV Public School हरयाना को ये award दिया गया इसा पहली बार हुआ कि जो स्वच्छ सर्वेक्षन 2020 अर्बन लोकल बॉड़ी इसमें दो केटगिरीज बनाएगी एक तो वो स्टेट जिनकी 100 से कम है अर्बन लोकल बॉड़ी एक वो जिनकी 100 से जादा है तो हर्याना को जो रैंक मिला है वो 100 से कम वाली में जो है वो आंका गया है क्योंकि 100 से कम है इनकी तो अपने बताने है हर्याना का 100 से कम आंके जाने वाली स्टेट में जो है वो कौन सा रैंक है हाँ जी बताओगे दोस्तों कौन सा rank है बहुत ही important question है और याद रखना है HCS के लिए HCS 2021 के लिए याद रखोगे 20 में आने के chance इसका में 21 के लिए बहुत ही important है याद रखना है कि कब जो है कौन सा rank जो है या फिर किस time period पे जो है वो इसको issue किया जाता है कौन issue करता है यह बहुत ही सी important चीज़ है जो हर्याना सेवल सर्विस में पूछी जाती है तो answer किया इसका second rank जो है वो हर्याना को मिला और इसमें जार्खंड जार्खंड स्टेट को पहला rank हासिल हुआ है first rank जार्खंड को लेकिन हमने हर्याना का याद रखना है second rank है तब देख सकते हो total 129 awards दिये गए और मद्यपरदेश का इंदौर शहर जो है मतलब cities में अगर आप देखोगे इंदौर सबसे पहले नंबर पे रहा लेकिन states में देखोगे जिनकी 100 से कम urban local bodies है उसमें हर्याना जो है वो दूसरे पे है उत्तरकंड तीसरे पे है जार्खंड जो है वो पहले पे है और ये ranking जो ह वो ministry of housing and urban affairs के द्वारा दी जा रही है clear चलो और स्वच सर्वेक्षन आपको पता ही है कि ये मोदी जी के द्वारा start किया गया था गांधी जयनती पे कि जब हम 2019 में गांधी जी की 150th anniversary बनाएंगे तो हमने इसको celebrate करना है और पूरे बारत को हमने क्या करना है clean कर देना है तो आज भी जो है स्वच सर्वेक्षन जो है वो चल रहा है स्वच बारत अभयान जो है वो चल रहा है तो अपने याद रखना है इसको कि 2014 में इसको start किया गया था which state will host the fourth edition of khalo india youth के most important question of the month most important question of the month कह रहा हूँ दोस्तों इसका मतब बहुत ज़्यादा important है खेलो india youth games के चौते संस्क्रन की मेजवानी कौन सा राज्या करेगा तो आप देख सकते हो कि रहे हैं रेजी जू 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 हमारे minister of state है independent charge sports के वो announce कर रहे हैं कि कौन सी state जो है वो इसको host करेगी तो आपके पास अंसर तो बिल्कुल simple है क्या होगा हर्याना host करेगा इस विट के कारण गौहाटी में होनी थी लेकिन अभी नहीं हो पा रही है तो 2021 की कहां पे होगी हर्याना में होगी इसके साथ ही एक और बहुत ही बड़ी breaking news है कि जो हर्याना जो है खेलो india youth games को जो जित करेगा तो किरन रेजी जू ने कहा है कि जो bricks games होंगी bricks that is Brazil, Russia, India, China और South Africa उनकी भी games जो है वो किसके साथ करवाई जाएंगी खेलो india youth games के साथ करवाई जाएंगी इसका मतलब जो bricks 2020 games है वो भी कौन अजोजित करेगा वो भी हर्याना ही अजोजित करेगा तो यह कोशिश की जारी है कि दोनों को हम क्या कर दें आड कर दें दोनों के एक साथ जो है वो करवा लें तो इसी लिए जो है वो कोशिश की जारी है कि दोनों को हर्याना करेगा तो याद रखना है most important question of the day है तो अब देख सकते हो खेलो india youth games sports mirror किरन रे जीजु जी ने अनौन्स किया है कि bricks games जो है 2021 की और खेलो india youth games है वो दोनों जो है वो एक साथ करवाई जा सकत है और उसका हर्याना जो है वो क्या करेगा host करेगा आपने याद रखना है fourth edition है कई पर पूछ लेते हैं fourth edition करके तो आपको पता होना चाहिए third जो है वो कहां पे हुआ वो असम गौहाटी में लेकिन अभी नहीं हो पाया because of covid next question है how much infant mortality rate in the state has come down as recently clarified by हर्याना national health mission तो काफी इस से पहले आपको पता होना चाहिए कि infant mortality rate क्या होता है कि हजार बच्चों के पीछे कितने बच्चों की death हो रही है एक साल के अंदर अंदर within one year एक साल के अंदर survey किया जाता है कि हजार बच्चे जो पैदा हुए हैं उनके पीछे कितने बच्चों की जो है वो death हुई है within one year त मतलब इतने परसेंट जो है वो इंफेंट मोटल्टी रेट जो है वो कम हो गया है तो इसका आंसर दोस्तों क्या है इसका आंसर है C 4.6% जो है वो क्या हो गया मतलब इतने परसेंट जो है वो बच्चों का मृत्यूदर जो है वो कम हो गया तो according to him मतलब that is the national health mission 1208 infants died in the state between April and June in the year 2020 in 2019 there was 1264 death इसका मतलब almost 4.6% जो है वो क्या हो गया कम हो गया और 1208 infants में 649 boys है 559 क्या है girls है almost जो है वो आप देखोगे 45-55% क्या आसपास है और infant mortality rate आपने याद रखना है इसकी definition डिरेक्टली पूछ लेते हैं HCS prelim में ये question काफी बारा हुए infant mortality rate क्या है नीचे 2-3-4 options दियोंगी तो उसमें से आपने बताना है तो याद रखना है ये 1000 के पीछे है वहाँ पे एक लाग के पीछे लिखा हो ता option में तो इसलिए ध्यान से थोड़ा सा पढ़ लिए उसको next what is the rank of haryana among the landlocked state as per the recent export preparedness index देखो ये भी पहली बार issue किया गया है export preparedness index ये पहले पता लग रहे है कि जो भी निरायत किया जा रहा है वो state की कितनी capability है क्या चीजे state पैदा कर रही है कि कौन कौन सी चीजे निरायत हो सकती है तो ये सारी चीजे देखने के लिए एक index prepare किया गया कि कौन सी state कितनी त्यार है तो उसमें लग-लग ranking निकाली गई कि वो state पानी के साथ लग रही है उसमें से पहला rank कौन सा है हिमाचली state में से rank किसका सबसे पहले number पे है या फिर आप देख सकते हो कि landlock में किसके पहले पे है तो हमारा हर्याना तो landlock पानी के साथ लगनी रहा तो landlock state में हर्याना का rank आपने बताना है कि कौन सा होगा सिरफ landlock states में हाँ जी बताओगे क्या answer होगा इसका और दोस्तों answer इसका क्या है थर्ड है मतलब थर्ड rank है हर्याना का इंडिया के states में से जो है वो इसको परपेर किया गए ना कि country वाइस परपेर किया गए इसलिए इंडिया का नहीं हर्याना का रैंक है नहीं लग रहा, यह इदर अंदरा आ जाता है, इदर उपर महराष्टा आ जाता है, तो बीच में आ जाता है तिलांगना, तो पानी के साथ नहीं लगता, तो पहले पर राजस्तान, दूसरे पर तिलांगना और तीसरे पर कौन सा है, हर्याना है, ओवरॉल इंडेक्स में गु Sport Performance मतलब । स्टेट 걸로 के साथ उनका Till которое पर भंप यह तो क्या अनकी रही है तो लैंड लॉक्त में kij लाजिस्थान पहले ऑई दूसरे पर मैने बता दिये तेलांग ना है तीसरे पर कौन से हर्याना है अगर हिमालियन स्टेट में से पूछे तो उत्तर कंड पहले पे Τ्री पुर्य दूसरे पर और तीसरे पर हिमाद अफशिरी मुक्तिनाथ वेद विद्या आश्रम जिसको संस्कृत गुरुकुल के नाम से फेमस किया गया है बहुत ही फेमस रहा चर्चित रहा आपने बताना है कि कौन सी डिस्टिक में इसको जो है वो खोला गया है हाँ जी अंसर इसका होगा पंचकुला सी अंसर होगा पंचकुला मनसा देवी कंप्लेक्स में जो है वो इसको रखा गया है और वहाँ पे ही ये संस्कृत गुरुकुल जो है वो बनाया जाएगा संस्कृत को अब स्टेट जो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ा रही है और मनोरलाल खटर जी ने ये foundation stone जो है वो वहाँ पे रखा आपको ये भी पूछा जा सकते है कि किसने इसका उदगाटन जो है वो किया है तो संस्कृत गुरुकुल के नाम से या शिरी मुक्तिनाथ वेद विद्याश्रम के नाम से रखा गया है और 16th अगस्त को जो है 1995 को ही पंचकुला बना था 17th district of Haryana इसलिए जो है इसका मतलब foundation stone भी जो है वो 16 अगस्त को ही रखा गया था संस्कृत जो है वो उन्होंने कहा जो मनोरला खटर जी है कि वो हमारी ancient language है और शिरी मुक्तिनाथ विद्याश्रम जो है वो संस्कृत गुरुकुल वो इसमें बहुत ही जादा रोल प्ले करेगा इसको और भी promote करेगा संस्कृत को और भी बढ़ाएगा इवन स्टेट और भी काम कर रही है कि संस्कृत को जो है वो हम क्या कर सके आगे बढ़ा सके स्टेट गॉर्णमेंट हैस इस्टैबलिश महारीशी वालमिक की संस्कृत इंदट विलेज अब देखो ये निउस अलग से एक important बन जाती है because ये भी संस्कृत से related है लेकिन एक संस्कृत यूनिवस्टी और बनाई जा रही है उसका नाम के है महारीशी वालमिक की संस्कृत यूनिवस्टी ये अपने याद रखना है कहां पर बनाई जा रही है Catholic district में जो है वो बनाई जा रही है और पहले chancellor किसको point किया गया है डक्टर सुरियाश दिवेदी जी को भी point किया गया है तो अपने ये याद रखने है क्योंकि HCS जो question आपको पूछेगा वो ऐसे नहीं कि पिछले 3, 4 या 6 महीनों से पूछ लेगा वो बहुत important question निकाल लेगा इस से पहले वाले महीनों में तो इसलिए जो जो है बहुत ज़्यादा important हो जाता है कि महरीशी वालमिक की Sanskrit University जो है वो कहाँ पे खोली जाएगी Catholic district में जो है वो खोली जानी है और डॉक्टर सर्याश दिवेदी जो है इनको क्या बनाएगे है वाइस चैंसलर बनाएगे है नेक्स कोच नाते हैं हर्याना चीफ मिनिस्टर मिस्टर मनोहरलाल खटर एनुगरेटे प्लाजमा बैंक वेर इट इस एनुगरेटेड तो पांच प्लाजमा बैंक जो हो चुके हैं हर्याना में रिसेंटली जो प्लाजमा बैंक एनुगरेट किया गया है वो कहां पे किया गया है हाँ जी दोस्तो चार आप्शन्स आपको यहां पे दिख रहे हैं रिसेंटली प्लाजमा बैंक खोला गया है Plasma Bank का बहुत ज्यादा फाइदा है कि जिन पेशेंट्स को COVID हो चुका है करोना हो चुका है वो ठीक हो चुके है इसका मतलब उनमें वो cell जो है वो विक्सित हो चुके है जो उस बिमारी से लट सकते हैं तो वो अपना Plasma donate करें ताकि हम वहीं cell जो है वो दूसरे में क्या कर सके Plasma के through transfer कर सके तो इसका अंसर दोस्तों बहुत ही simple इसका अंसर क्या है करनाल कलपना चावला Medical College में जो वो इसको खोला गया है तो करनाल एक और हो गया है टोटल जो हो हमारे पास कितने हो गया है पांच हो गया है तो आप देख सकते हो कलपना चावला Government Medical College करनाल में इसका उद्गाटन किया गया और पहले ही जो है वो हमारे पास चार है गुरूग्राम है फरीदाबाद रोत्तक और पंचकुला तो ऐससे सारे नहीं याद करने सिरफ आपने एक दो कॉलेजिज जो इंपोर्टन है कि कहां पे प्लाजमा बेंक जो वो खोला गया है नेक्स चीफ मिनिस्टर डेडिकेटेड न्यू बस्टेंड इन करनाल तू दी नेम ऑफ बिच मार्टेर मतब कौन से शहीद के नाम से जो है वो करनाल का ने बस्टेंड का जो है वो उद्गाटन किया गया या उनको डेडिकेट किया गया तो आप बताएंगे ने बस्टेंड किस शहीद के नाम से जो है वो समर्पित किया तो आपके पस चार options आप फोटो देख सकते हो अगर आपको फोटो थोड़ी सी याद है इन्होंने 1909 में जो है वो करजन विली को जो है वो मारा था तो बताओ मुझे कि क्या अंसर होगा इसका अंसर क्या है मदनलाल्टी इंगराजी मदनलाल्टी इंगराजी की इवन इनका एक स्टेचू भी जो है वो बस्टेंड के सामने जो है वो बनाया गया है सिरफ इनको शर्दानजली समर्पित करने के लिए और डेडिकेट किया गया है मदनलाल्टी इंगराजी को याद रखने करनाल के बस्टेंड को डेडिकेट किया गया है और इनका स्टेचू भी जो है वो यहां पे बस्टेंड के आगे जो है वो लगाया गया है तो एन इंटरनेशनल लेवल मार्टर मेमोरियल एक मार्टर मेमोरियल भी जो है बनाया जा रहा है उनके लिए एक मेमॉरियल बनाया गए जैसे मोदी जी ने बनाया दिली के अंदर वैसे हर्याना में बनाया जा रहा है इसके लिए 22 एकर लैंड जो हो फिक्स भी कर दी गी और यह बनाया कहां पे जाएगा अंबाला में अपने याद रखना है international level का ये martyr memorial है ये basically कहां पे बनाया जा रहा है हरयाना में बनाया जा रहा है और कहां पे अम्बाला में इसको बनाया जा रहा है ताकि जिन लोगों ने शहीदी प्रापत की 1857 के विद्रो में जो कि हम कहा सकते हैं कि modern era का पहला विद्रो था ब्रेडिशर के खिलाफ जिसमें मंगल पांडे जी ने उस रिवोल्ट को जो हम कहते हैं कि मेन स्टार्ट किया था तो उसके बेसिस पर उनको शर्दांजली यहां पर दी जाएगी तो याद रखनी है दोनों चीजें कि मदलाल टिंगरा बस्टेंड या स्टेचू जो है वो करनाल बस्टें इन अटल रैंकिंग ऑफ इंसिचूशन और इनोवेशन एंड अचीवमेंट जो यह स्टार्ट की गए थी अटल रैंकिंग इंसिचूशन की जितने भी कॉलेजीज हैं यूनिवस्टीज उनको रैंक किया जाएगा कि किस तरह से उनका परदर्शन रहा है तो अलग-लग ओवराल युनिवस्टीज की रैंकिंग इस्में एग्रिकुल्चर युनिवस्टीज की इंसिचूट्ट ने बढ़ís आपके पास् 4 उ» और जो की इसका अंसर क्या है अटल रेंकिंग इंसिचूशन में अग्रीकल्चर केटेगिरी में सबसे फेमस युनिवस्टी हरयाना की चौदरी चरन सिंह घ्रीकल्चर युनिवस्टी हिसार इसने पहला स्थान जो है वो क्या किया है हासिल किया है और इसमें एक बात बहुत है कि ये कौन जो है वो रैंकिंग को इशू करता है रिलीस करता है Ministry of Human Resource Development मतलब जो हमारे पास Education Ministry है जो Ministry of Education है वो जो है वो इसको क्या करती है रिलीस करती है अगर Overall Universities में देखोगे सारी State Universities को अगर देखोगे तो उसमें जो है वो Third Rank आया जो है इस University का आया है नेक्स्ट आज आज अगला Question कॉपरेटिब मिनिस्टर डॉक्टर बनवारी लाल लाँच्ट ए रिफाइंड शूगर विद विच ब्रैंड नेम कोंसे ब्रैंड नेम के साथ जो है वो हरियाना Government के जो कॉपरेटिब मिनिस्टर है बनवारी लाल जी उन्होंने एक रिफाइंड शूगर को लाँच किया आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आपको नाम यहाँ पे दिख रहा है तो आप लगा सकते हो Otherwise आप options यहाँ पे देख सकते हो तो दियान से अंसर देना है आपने और इसका अंसर कहा है दोस्तों A that is the एक शू एक शू शूगर मतलब एक शूगर तो उसके नाम से बेसिकली रखा गया ऐसा चिसकी अब्रिवेशन है याद करने का तरीका है एक शूगर तो ऐस तरह से अगर आप याद करोगे वैसे SUGAR है अदर्वाइस आप इसको याद ऐसे करोगे तो इसको लाँच किया गया ताकि बहुत ही अच्छी क्वाल्टी की जो शूगर है वो लोगों तक पहुंच सके और इसको प्रपेर किस ने किया है हर्याना गॉर्मिंट का एक डिपार्टमेंट हर्याना स्टेट फेडरेशन ऑफ कॉपरेटिव शूगर में लिम्टेट की तरफ से इसको बनाया जा रहा है ताकि जो लोग कम खरीदना चाहते हैं एक किलो पांच किलो सब तरह के पैकेट जो है अवेलेबल करवाएगे तो अपने याद रखना है एक शू जो है वो उसको अभी लॉंक किया गया नेक्स्ट आफ्टर गुरुग्राम विच डिस्टिक हैस बिकम दी सेकंड डिस्टिक इन हर्याना तो इसका मतब पता लग रहा है पहली डिस्टिक कौन सी है गुरुग्राम है दूसरी डिस्टिक आपने बतानी है जिसमें बंदी कूट रॉबर्ट मशीन है और यह आपको पते यह क्यों है यह काफी स्टेट्स में है multiply पंजाब में टोटल 10 स्टेट्स में आप कह सकती हो कि यह है लकिन यह काम क्या करती है कि manual squenching को हमने खतम करना है like जो नालों को साफ करते हैं, sewage को साफ करते हैं तो उनको कई तरह की बिमारी हो जाते है because of gas, chemical wastage तो इसी के कारण जो है वो रोबोट का यूज किया जा रहा है तो अब दूसरी डिस्टिक हर्याना की कौन सी बन गई है जो रोबोट को यूज कर रही है मैन होल्स और सीवेज पाइपर को क्लीन करवाने में तो अपने बताने अंसर जल्दी ही बता हो गया आप हाँ जी दोस्तों अंसर क्या होगा बंदी कूट, रोबर्ट मशीन जो की क्लीनिंग, मैन होल्स और सीविज पाइप के लिए यूज किया जाता है और इसको बनाने में टोटल 51 लाक रुपे का खर्चा है, हर तरह का टास्क कर सकती है ये मशीन, जो की हुमन कर सकता है, वो सीविज को क्लीन कर सकती है, इवन जो है वो डिस्चार्ज कर सकती है, जो भी वहाँ से वेस्ट ही कठा हुआ है, अंदर से, और इवन कैमिकल्स और गै जो है, वो लोकल बॉडिस का काम है, तो वो स्टेट गवर्मेंट का काम हो गया, अगले साल के लिए क्या होगी है, पोस्पोन होगी है, तो हर्याना गॉर्मेंट ने वैसे अनौंस किया था कि जो खिलाड़ी जीतेगा, उसको 15-15 लाक रुपे के हिसाब से जो वो दिएंग कि खिलाडियों को त्यारी करने के लिए कुछ पैसे चाहिए होंगे पहले, तो हम उनको अडवांस दे रहे हैं कुछ पैसे, तो वो कितने पैसे अडवांस में दिये जा रहे हैं, ताकि खिलाड़ी जो है, वो अपनी और पैर अलम्पिक्स और पैर अलम्पिक्स के लिए त सकें तो आप मुझे अंसर बताओगे दोस्तों जी अंसर क्या होगा बहुत ही सिंपल अंसर है इसका और आप अगर न्यूस पेपर पढ़ते हो तो यह हर न्यूस पेपर ने कवर को कवर किया है तो अंसर इसका क्या है पांच लाख रुपे डवांस में दिये जा रहे हैं D option is right option ताकि वो अपनी games की त्यारी कर सकें और आपने याद रखना है 2020 की बजाए आप 2021 में Olympics होंगे कहां पे टोक्यो में next अब देख सकते हो यहाँ पे यह उनको help करेगा कि वो आगे की competition की त्यारी कर सके क्योंकि 2021 में ओलंपिक होने है कहां पे टोक्यो में मैं आपको तीन-चार बार बता चुक हूँ इसका मतलब बहुत important है next question आजो तो हम कर चुके हैं यह वहला next आजो which player from हर्याना has received Rajiv Gandhi Khail Ratan Award now this question is very much important and 101% will be asked और यह guarantee है study AI क्योंकि यह question आएगा कि Rajiv Gandhi Khail Ratan Award जो है वो इस बार किसको दिया गया है तो आपने बताना है चार options आपके पास बहुत से तरह के अवार्ड जो है वो sports level पर दिये गए जिसमें सबसे बड़ा अवार्ड जो है वो कौन सा क्या होगा इसका बहुत ही simple yes इसका अंसर होगा मिस रानी पॉल एंड मिस्टर विनेश फोगट दोनों को ही मिला है तो अंसर क्या होगा आपके पास डी होगा याद रखना है most important question है रजीव गांदी खेल रतन अवार्ड जो पांच लोगों को मिला है जिसमें से दो लोग हर्याना से बिलॉंग करते हैं मैं सरानी पॉल एंड मिस्टर विनेश फोगट clear तो सारी मैं इकठे बताऊंगा कि किस को कौन सा अवार्ड मुले अगले question के उपर आते हैं द्यानचंद अवार्ड बता दो वई किसको मिला है द्यानचंद अवार्ड तो यहां पर आपके पास चार options हैं answer आप दोगे कि द्यानचंद पुरसकर हर्याना के किस व्यक्ति को म मिसरानी रामपल जो की होकी की प्लेयर हैं और विनेश फोगड जो की wrestler हैं दोनों को जो है वो रजीव गंदी खेल रतन जो वार्ड जो है वो दिया गया है तो वैसे भी अगर आपको कोई confusion ना जो रजीव जी के पीछे भी VR है विनेश जी के नाम के आगे भी क्या आ रहा ह वी आ रहा है तो ऐसे थोड़ा सा मतलब आप ट्रिक लगाओगे तो आपको ऐस सच कोई problem नहीं आएगी और वैसे भी खेल रतन है आ रहा रहा है इसमें इसमें भी आ रहा है तो इसका मतलब दोनों ही नाम जो है वो हर्याना सहब cover अराम से कर सकते हो तो अगला भी आपको प बड़ी के player है और नेतरपाल जी जो है वो wrestler है तो यह भी आप साथ में याद रखो कि कौन सी sport से belong करते हैं next question कौन से player को जो है वो दिया गया है तो फिर से चार options आपके पास द्रोन नचारे award जो है वो किसको दिया गया है मतलब जो best coach होता है उसको हम क्या देते हैं द्रोन नचारे award तो इंडिया में काफी coaches को यह award दिया जाता है तो आपने बताने हरयाना कि किस coach को यह award जो है वो दिया गया है जी तो अंसर क्या है, क्रिशन कुमार जी है, ओम दैया मतल़ अंसर क्या होगा, DBNC, क्रिशन कुमार जी जो है वह आप कह सकते हो कि कबड़ी के इंस्ट्रक्टर हैं, और यहीं जो है, हमारे पास Mr. Om Prakash दैया जी, यह रेसलिंग के इंस्ट्रक्टर है, मतल़ खुद भी रेसल अब रहे गे आपके पास अरजुन अवार्ड अरजुन वार्ड बहुत से लोगों को दिया गया है तो अब बाकी याद कर लो अगर और कोई नाम आ जाता है बहुत इंपोर्टन है होकी के प्लेयर दिपिका ठाकुर मिस्टर मनीश कौशिक मिस्टर मनीश नर्वाल मिस्टर दिपक निवास हुड़ा मिस्टर संदीप चौधरी तो इन सब को जो है यह अवार्ड जो है वो दिया गया है इसको दो तिन बार करोगे न आप इसको चार्ट बना के करेंगे इधर प्लेयर के नाम इधर फिल्ड कौन सी है इधर अवार्ड तो उसके इसाब से अगर चार्ट बना के दो तिन बार फिल करोगे 101 परसेंट याद हो जाने और आप देख सकते होगी यह वार्ड कैसे कैसे मिलता है रजीव गांधी खेल रतन वार्ट जो वो सबसे ऊपर है जिनकी चार साल की आउटस्टेंडिंग प्रफॉर्मेंस रही है उनको यह मिलता है पूरे चार साल की अर्जुन अवार्ड जो कंसिस्टेंटली चार साल जो करती है उनको दिया जाता है बलाना अबुलकलाम अजार ट्रॉफी जो यूनिवस्टी लेवल पे जो है बहुत अच्छा खेलता है यह पंजाब यूनिवस्टी को दिया गया चंडिगर्ड तेंजिंग नौर्गे नैशन अडवेंचर जिनोंने कोई अडवेंचरस बेस पे एक बार ऐसे करते हैं फटाफट रिवाइस कर लेते हैं फिर हम वीडियो को क्या करेंगे खतम करेंगे तो पहला कोश्चन था हमारे पास कि हर्याना चीफ मिनिस्टर जो मनोर लाल खटर जी है उन्होंने एक प्रोग्राम रखा था रक्षा बंदन के दिन छाड़े 600 औरतों का सेशन रहता है ये भी इसी के नाम से रहता है हमारा हर्याना लाइक मारा हर्याना तो ऐसी था मारी बात मारे नोर के साथ नेक्स कोश्चन तो मिस्टर प्रदीप सिंग जो अभी UPSC में इसमें पहला रेंख हासिल करके हटे हैं वो मनोर लाल जी ने उनको इसके काम है अब वो ऑनलाइन हुआ करेंगे वो सारा का सारा पेपरलेस हो गया है अब ऑफिसर्स को उनका यूजर आइडियो और पासवर्ड दिया जाएगा उसके बेस पे ही जो है वो उनको चेक करना है कि क्या काम है कौन सा पेंडिंग है कितना टाइम उसको लगेगा व अभी CSAT वाला portion जो है वो खतम हो चुका है आपका CSAT खतम हो चुका है तो आपको focus तिरफ किस के उपर करना है पहले paper के उपर करना है जर्नल स्टडी के उपर focus करना है अगर आपके current fair अच्छे होंगे तो ही आप number ले आओगे क्योंकि बाकी चीज़े सब कर लेते हैं current fair वाल बनेंगे चलो नेक्स आते हैं all welfare schemes of the center and state government उनको merge कर दिया गया है एक हर्याना गौर्मेंट नेया initiative स्टार्ट किया कि सारी schemes को हम एक पत्तर दिया करेंगे जिसको क्या नाम देंगे परिवार पहचान पत्तर वो बांटे जाएंगे सारे गरीब परिवारों के अंदर और जो भी लाबार्थी होंगे उनको इसी पहचान पत्तर के थ्रू जो है वो schemes का लाब जो है वो दिया जाएगा तो ऐसे नहीं कि अलगलग scheme का अलगलग card उनको जो है वो रखना पड़ेगा ऐसा नहीं होगा next question मुख्य मंतरी या महिला एवं किशोरी सम्मान जोजना के थ्रू लड़कियों और और ओड़तों को कितनी age के बीच में जो है फनी sanitary napkin जो सरकार की तरफ से दिये जाएंगे और ये दिये जाएंगे 10 से लेके 45 साल की बीच में हर महिने दिये जाएंगे हर महिने में जो है वो एक बार इसका जो है वो distribution होगा और एक package में 6 napkin जो है वो दिये जाएंगे next question lockdown नाम से साथ चोटे-चोटे जो plays हैं वो लिखे हैं बहुत ही प्रख्यात जो हैं वो novelist हैं प्ले राइटर हैं वो नाटक कार हैं हर्याना से बिलॉंग करते हैं और ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी ने ऐसा किया हो कि कोविड-19 के दुरान उसी चीज़ के उपर उन्होंने ऐसा कुछ लिखा हो तो lockdown नाम उसको दिया और उनका नाम क्या था डॉक्टर आजे शर्मा जी आप देख सकते हो फोटो उनकी हर्याना से बिलॉंग करते हैं next question next question next question next question और वो आगे कोई भी साइंस टीम लेना चाहते हैं तो मत्रम नौन मेडिकल या मेडिकल करना चाहते हैं तो वो सूपर हंडर में जो है वो अपना दाखिला करवा सकते हैं next question तो हर्याना गौर्मेंट की तरफ से एक और नया इनिशियेटिव कि पंडित दीन द्याल उपद्याय ओनरेरियम स्कीम के अंदर कुछ पैसे जो हैं वो सरकार की तरफ से हर महने दिये जाएंगे उन गौर्मेंटेड़ स्कूल के रिटाइरिस को मतल़ रिटाइर टीचर्स को प्रिंसिपल्स को जो की 1988 से लेके 1998 तक के बीच में जो हैं वो क्या हुए रिटाइर हुए हैं मतलब इन 10 सालों के अंदर अगर आप रिटाइर हुए हो तो आपको जो है वो सरकार जो है वो पैसे देगी ज़्यादा से ज़्यादा बीस अजार रोपे और कम से कम जो है वो छे हजार रोपे वो आपको दिए जाएंगे वो depend करता है कौन सी पोस्स से retire हो, जैसे प्रिंसिपल हो है तो बीस हेजार जाएगा Union Home Minister Medal for Excellence in Investigation, ये 2018 में ही मैडल स्टार्ट किया गया था, और हर्यानास ये तीन बंदों को दिया जा रहा है, शेशाग कुमार सावन जी, DSP, अनिल कुमार सब इंस्पेक्टर, और रीता रानी जी, लेडी सब इंस्पेक्टर, इन तीनों को दिया जा रहा है, आपको व कौन से डिस्टिक्स से बिलॉंग करते हैं, जिनका अभी जो है, वो दिहान तो है, बहुत ही जानी मानी हस्ती, और आप बताओगे कि कहां से बिलॉंग करते हैं, कहां से बिलॉंग करते हैं, हिसार से बिलॉंग करते हैं, बिकॉज उनका जनम जो है, वो कहां पे हुआ था, हिसार में हुआ था कौन से स्कूल को जो है वो हर्याना में सिल्वर अवार्ड से सम्मानित किया गया है पलिकुत्तम नैशनल अवार्ड के अंदर जिन्होंने एजूकेशन के अंदर बहुत ही अच्छा काम के इन्नोवेशन की है वर्चूल लर्निंग के ओपर जो फोकस किया है तो अंसर क्या था उसका डी अवी पब्लिक स्कूल अगला कोस्टन था हमारे पास स्वच्छ सर्वेक्शन 2020 में हर्याना की कौन हर्याना के हर्याना को कौन सा रैंक जो है वो मिला है अंडर्ड दी कैटेगेरी ओफ अगला था कि कौन सी स्टेट जब खेलो इंडियय यूथ गेम का अंडर्ड कर कर फ़ोस्द कर करी है 2021 में फूर्थ अडिशन होगा होगा कहां पे हर्याना में याद रखना है हर्याना में इसका जोजन होगा असम में जो है वो 2020 के होने थे लेकिन वो COVID के कारण नहीं हो पाए तो 2021 में ऐसे नहीं कि असम ही दुबारा से होस्ट करेगा 2021 में जो है वो कौन होस्ट करेगा हर्याना होस्ट करेगा और साथ ही साथ ये भी हो सकता है कि जो BRICS Games जो नई गेम स्टार्ट की गई है ब्राजिल रेशिया इंडिया चाहिना और साउथ फ्रिका वो भी 2021 में होनी है तो वो भी जो है वो कहां पे होने की संभावना है हर्याना में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के साथ ही होने की संभा अरत कि यूद्श इंडेक्स के अंदर पहली बार जो है वो किसका करने के लिए किसिटनिक प्रॉपार का है तो उसमें हर्याना का रैंक जो है वो कितना है तीसरा रैंक है लैंड लोक स्टेट्स में क्योंकि पहला रैंक लैंड लोक स्टेट्स में राजस्थान का है दूसरा तेलांगना का है तीसरा किसका हर्याना का ओवराल रैंकिंग में जो है वो गुजरात पहले नंबर पे है तो मुक्तिनाथ वेद विद्याश्रम का जो कि संस्क्री गुरू कल नाम के स्वेमस है और वो कहां पे मंसा देवी टेमपल पंचकुला में उसको खोला जा रहा है और साथी सद मैंने संस्क्रीट से लेटर एक और चीज़ बताई थी कि महारीशी वालमिक की संस्क्री यूनिवस् की सिविनाश्रमिक तो इसका अंसर बहुत सिंपल था कल्पना चावला स्वभा प्रश ओसनेन में की क्वेड़ी कि अन्वेज़ कीा है करनाल के जो नहीं बुसटेंड है उसका नाम जो है वो बदल दिया आघह सकते हैं करनाल के नजी नाम जो है वो वह नारक दिया गया है लंडन में इनका रहना था और आप देख सकते हो इनके फादर जो है वो बौत ही फेमस डॉक्टर थे तो मदल नाल्टीen राजी तो याद रखना आपने कौन सी यूणिवस्टी को हर्याना की पहली यूणिवस्टी मतलब हर्याना की कौन सी यूणिवस्टी को पहला रैंक दिया गया है अटल रेंकिंग in institutions on innovation and achievement जो अटल रेंकिंग आती है, institutions की, उसमें अलगे कैटेगरीज हैं लाइक मेडिकल यूनिवसिटीज की अलगे, तो ऐसी agriculture यूनिवसिटीज के एक रेंकिंग है उसमें हर्याना ने पहला स्थान हासील किया है एक refined sugar जो की state government की एक body के द्वारा तियार की गई वो launch की उसका नाम के है एक शू शू शूगर और इसको मैंने याद करने का तरीक बताया था एक शूगर इस तरह से आप याद करोगे next question था कि हरयाना जो गुरुगराम के बाद जो है वो fundamental right एक violet करती है जिसके कारण जो है वो जीने कादिकार जो हो उनसे चीना जा रहा है तो manual squanging को खतम करना है तो इसलिए जो हो इसका use जो है वो किया जा रहा है और कहां पे किया सिर्सा के अंदर दूसरी district कौन सी बनगे सिर्सा important question है HCS के लिए important है next question कितनी प्रोसाहन राशी दी गई है हरेना government की तरफ से कि आप Olympic और Paralampic Games की त्यारी करो बाद मेनी पैसे देंगे हम कुछ पैसे आपको advance में दे रहे हैं तांकि आप पहले जो आपको पैसे चाहिए त्यारी करने के लिए वो आप कर सको और वो कितने लाक दिये जा रहे हैं पांच लाक रुपे जो हर प्लेयर को दिये जा रहे हैं और Olympics कहां पे होनी है 2020 में होनी थी लेकिन अभी 2021 में होंगी कहां पे Tokyo में होंगी दोस्तों और याद रखना है 2024 में कहा होगी 2018 में कहा होगी इसको आपने मुझे बताना है अंसर क्या होगा बिलकुल आप चाहे मेल करके बताओ चाहे किसी भी तरह से बताओ अंसर आपने बताना है next question था कि रजीव गांदी खेल रतन वाड कौन से दो प्लेयर्स को मिला है मैंने बताया था एक R से याद रखना है एक आपने K से याद रखना है एक R से याद करोगे एक K से नी Sorry एक V से याद करोगे तो बनो रजीव जी के नाम से आपयाद कर सकते हो तो R और V से R से रानी रामपाल जी होकी से रिलेटर होगी विनेश पोगड जी जो है वो transmit से रिलेटर होगे तो अगला कोश्चन आते हैं द्यानचंद अवार्ड जो है वो इस साल किसको दिया गया फिर से दो प्रशन है इसके अंदर दो चीजे हैं एक मनप्री सिंग जी हैं एक नेतरपाल हुड़ा जी हैं दोनों अंसर मिला के क्या हो जाएगा A&C तो मनप्री सिंग जी कबड़ी प्लेयर है नेतरपाल हुड़ा जी जो है वो रेसलेर्स हैं मतलब रेसलिंग से तालुक रखते हैं अगला कोश्चन था दुरोन नाचारे अवार्ड किसको दिया गया एक तो मनप्रिस सिंग जी को नहीं दिया गया, अंसर है क्रिशन कुमार जी को दिया गया, ओम परकाश दिया जी को दिया गया है, और जो क्रिशन जी है वो कबड़ी इंस्ट्रक्टर है, ओम परकाश दिया जी, रेसलर है, मतला रेसलिंग इंस्ट्रक्टर है, नेक्स कोस्चन और मैंने आपको नाम बताये थे इस स्लाइड का स्क्रीन शोट जरूर लेके रख लेना आपने या इसको लिख लेना आपने कि तीन कोश्चन तो हम कोश्चन की फॉर्म में कवर कर चुके हैं लेकिन अर्जुन वाड को नहीं कवर कर सकते तो क्योंकि इसमें बहुत से नाम है तो आपने जस्ट इसको दीरे-दीरे करके जाद करना है जैसे मनुबाकर जी का नाम important है Mr. दिपक निवास हुड़ा क्योंकि ये confuse करेंगे Mr. नेतरपाल हुड़ा जी के साथ संदीप चौधरी नाम बहुत important है आपने याद रखना है दिपक अठाकुरी ये तीन-चर नाम आपने याद रखना है दिरे-दिरे करके जो है वो सारे याद हो जाएंगे Thank you for watching this video मेरे खाल से सारी चीज़ें आपको clear होगी होगी अगर कोई डाउट आता है तो आप इस email ID पे जो वो